अस्सलाम वालेकुम students, today we discuss about the aliphatic hydrocarbons जो कि हमारा चैप्टर नंबर एट है। चैप्टर नंबर सेवन हमारा वाइंड अप हो चुका है। organic chemistry का चैप्टर नंबर एट आज हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन्स क्या होते हैं, एलिफेटिक क्या होता है जी? ओपन चेन के लिए जो टर्म यूज़ की जाती है उसके उसके हम कहते हैं जी एलिफेटिक। और हाइड्रोकार्बन्स क्या हैं? ऐसे कंपाउंड जिनमें कार्बन, हाइड्रोजन और उसके डेरिवेटिव पाए जाएँ, ठीक है। ये बेसिकली हम इसकी क्लासिफिकेशन डिटेल से पढ़ के आ चुके हैं। अब इसको हम ओवरऑल जो है एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन्स को इस पूरे चैप्टर के अंदर जो है डिटेल में इसकी डिस्कशन करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम देख लेते हैं जी नोमनक्लेचर। नोमनक्लेचर क्या है? नोमनक्लेचर है जी system of giving name to the compounds, के कंपाउंड्स को जो है नाम देने का जो सिस्टम है या नाम देने का जो निज़ाम है उसको हम क्या कहते हैं जी नोमनक्लेचर। इसमें कोई भी कंपाउंड होगा आप उसको इजीली नाम दे सकते हो, किसके थ्रू? नोमनक्लेचर के सिस्टम के थ्रू, ठीक है। अच्छा, सबसे पहले जो नाम देने का तरीका है ना, इसके दो तरीके हैं। एक तरीका है जी, या एक टाइप आप कह सकते हो कॉमन और ट्रिवियल नेम, जो कि कॉमन नेम होगा, ठीक। और दूसरा है जी आईयूपैक सिस्टम, जो एक प्रॉप जो कि एक प्रॉपर सिस्टम है, जो कि हम कल डिस्कस करेंगे। आज जो है हम इसके नाम से पता चल रहा है कॉमन और trivial name. Common names कौन से होंगे या उनकी बेस क्या होगी? उनकी बेस होगी जी हिस्ट्री की बेस पे हो सकता है, ये जिस पर्सन ने उस कंपाउंड को जो है डिस्कवर किया है या प्रिपेयर किया है उसकी बेस पे होगा, मेथड ऑफ प्रिपरेशन की बेस पे होगा, या जिस एरिया पे वो कंपाउंड पाया जाएगा उस बेस पे होगा, ठीक है। अच्छा, तो अब इसकी एग्जांपल भी देख लेते हैं जिससे आपको मज़ीद आइडिया हो जाएगा, ठीक है। नंबर वन पे है जी हमारे पास सी एच फोर, जिसको हम कहते हैं जी मीथेन, ठीक है। बेसिकली इसका जो कॉमन नेम है ना, इसका कॉमन नेम है मार्श गैस, ठीक है। अब इसको मार्श गैस क्यों कहा जाता है? क्योंकि it is obtained from marshy places, क्योंकि ये जो मीथेन गैस है ना, ये दलदली इलाकों से हमें मिलती है, ठीक। तो इस वजह से हम क्या कहते हैं कि जो मीथेन है ये क्या है, पहले ज़माने में इसको कहा जाता था मार्श गैस। उसकी रीज़न क्या है, ये मार्शी प्लेसेस में पाई जाती थी। नेक्स्ट नेक्स्ट है जी acetic acid, C H three C O O H, इसको हम कहते हैं जी एसिटिक एसिड। अब इसको एसिटिक एसिड क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये लेटिन वर्ड एसिटम से डिराइव किया गया है। एसिटम का क्या मतलब है? विनेगर, ठीक है। विनेगर में बेसिकली एसिटिक एसिड पाया जाता है, तो इस वजह से हम इसको क्या कहते हैं, इसका नाम क्या रख दिया गया है जी, एसिटिक एसिड। नेक्स्ट है जी H C O O H जो है ये हमारे पास फॉर्मिक एसिड है, ठीक है। इसको फॉर्मिक एसिड क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये एक लेटिन वर्ड फॉर्मिका से डिराइव है, जिसका मतलब होता है आंट्स।
आंट्स या चूंटियों के डंग में बेसिकली क्या होता है, फॉर्मिक एसिड, इसकी वजह से हम इसको ये नाम देते हैं। नेक्स्ट है जी C two H five O H, जो कि हमारे पास क्या होता है, इथाइल अल्कोहल। इसको हम इथाइल अल्कोहल भी कहते हैं, इसको हम ग्रेन अल्कोहल भी कहते हैं। अब इसको हम ग्रेन अल्कोहल क्यों कहते हैं, उसकी रीज़न ये है कि it is obtained by the fermentation of grain. जब हम ग्रेन्स की फर्मेंटेशन करते हैं ना, तो उससे हमारे पास इथाइल अल्कोहल ऑब्टेन्ड होता है, इसी वजह से हम इसको क्या कहते हैं जी, ग्रेन अल्कोहल। नेक्स्ट है जी बार्बिट्यूरिक एसिड। बार्बिट्यूरिक एसिड जो है बेसिकली ये एक साइंटिस्ट था बारबरा, उसके नाम पे जो है इसका नाम जो है क्या रख दिया, बार्बिट्यूरिक एसिड, ठीक है। तो इससे आपको आइडिया हो गया होगा कि basically history, name of the person की बेस के ऊपर जो है, पहले ज़माने में नाम रखे जाते थे। नेक्स्ट है जी प्रीफिक्सेस एंड सफिक्सेस। प्रीफिक्सेस क्या है जी? प्रीफिक्सेस नाम से पता चल रहा है, प्री मीन्स पहले। बेसिकली ये नाम से पहले हम जो टर्म यूज़ करते हैं उसको हम कहते हैं जी प्रीफिक्सेस। प्रीफिक्सेस तीन तरह की हैं, N, iso and neo. N जो है कब लगाते हैं, एन मीन्स नॉर्मल। जब भी कार्बन की स्ट्रेट चेन होगी, नॉर्मल चेन होगी, तो उसके नाम के स्टार्ट में हम एन लगा देंगे। जितने कार्बन होंगे उस हिसाब से उसको नाम दे दिया जाएगा। जैसे फाइव कार्बन है तो फाइव कार्बन वाली चेन को हम कहते हैं पेंटेन, ठीक है। बाकी इसके हाइड्रोजन्स आएंगे वो हम बाद में पूरे करेंगे, फिलहाल के लिए स्ट्रेट चेन को हम कहते हैं जी पेंटेन। और जो ये देखें ये नाम है, इससे पहले ये हमने यूज़ कर लिया तो इसको हम क्या कहते हैं जी, प्रीफिक्स। नेक्स्ट है जी आइसो। आइसो कब कहते हैं, जब भी हमारे पास जो है एक स्ट्रेट चेन हो और उसके सेकंड लास्ट के ऊपर एक ब्रांचिंग आ जाए। सेकंड लास्ट कौन सा है, ये लास्ट है, लास्ट से पहले सेकंड लास्ट पे एक ब्रांचिंग आ जाए तो उसके लिए टर्म यूज़ करते हैं आइसो। बाकी जितने कार्बन्स होंगे उसके according one two three four five, five carbon है तो जी आइसो पेंटेन। नेक्स्ट है जी कि अगर जो है हमारे पास क्या हो कि जब भी हमारे पास सेकंड लास्ट कार्बन पे दो, सेकंड लास्ट कार्बन के ऊपर दो कार्बन आ जाएं, जैसे सेकंड लास्ट कार्बन पे एक कार्बन हो तो आइसो, और सेकंड लास्ट कार्बन पे दो कार्बन आके अटैच हो जाएं या ब्रांचिंग आ जाए तो उसको हम कहते हैं उसके लिए टर्म नियो, ठीक है। तो जितने कार्बन होंगे उसके अकॉर्डिंग हम लिख देंगे फाइव कार्बन है, one two three four five, तो नाम क्या हो जाएगा, एन पेंटेन। अब इनकी हाइड्रोजन्स भी पूरी कर लेते हैं, ठीक है। ये है जी C H three, C H two, C H two, C H two, C H three, C H three, C H two, C H C H three C H three C H three C H three C H three, इसके चार बॉन्ड पूरे हैं, इसको कोई हाइड्रोजन नहीं देंगे, एंड सी एच थ्री। ये तो था जी हमारे पास प्रीफिक्सेस, ठीक है। अब हम देख लेते हैं जी सफिक्सेस। सफिक्सेस क्या हैं, नाम से पता चल रहा है बेसिकली प्री का मतलब होता है पहले, सफिक्सेस में आएगा जी नाम के बाद। अब नाम में क्या है वो आपने समझना है जी। जैसे देखें अल्केन की अगर हमारे पास सीरीज हो, ठीक है, तो अल्केन जो सीरीज होगी, ठीक है, इस सीरीज में जो अल्क है वो हमारा क्या होगा, अल्क बेसिकली हमारा रूट वर्ड है, रूट वर्ड है, ठीक है। और इसमें जो ए एन ई एन है ये हमारी सफिक्स होगी, ठीक है। अच्छा, अब बेसिकली होता क्या है कि जब भी रूट वर्ड के बाद जो हम जो है ये बेसिकली जो भी लगाएंगे उसको, उस टर्म को, उसके लिए जो टर्म यूज़ की जाती है उसको हम कहते हैं जी सफिक्स, ठीक है। तो अब अल्क रूट वर्ड है, ठीक है, इसके बाद मैंने एन लगाया तो ये बन गया सफिक्स। अब एग्जाम्पल में है जी हमारे पास कि अगर हमारे पास फोर कार्बन हो सी फोर और उसके साथ जो हाइड्रोजन्स होंगी वो एच टेन, ये बेसिकली एक अल्केन है, आपने जनरल फार्मूला पढ़ा हुआ है C N H two N plus two, ठीक है। इसके थ्रू हम जो है बेसिकली जो है अपनी हाइड्रोजन्स पूरी कर लेते हैं, ठीक है। तो इसके लिए सी फोर के लिए नाम होता है जी ब्यूट, ब्यूट कहते हैं ना, ठीक है। और सफिक्स अगर हमने लगानी हो तो वो क्या हो जाएगी ए एन ई एन। और अगर हमारे पास फाइव कार्बन हो सी फाइव एच ट्वेल्व तो उसके लिए जो रूट वर्ड है वो तो पेंट होगा, ठीक है, और जो सफिक्स होगी वो क्या होगी ए एन ई एन, ठीक है, जो कि रूट वर्ड के बाद आएगी उसको हम क्या कहते हैं सफिक्स। और इसी तरह सी सिक्स है तो सी सिक्स एच फोर्टीन उसके लिए है रूट वर्ड हेक्स और जो इसका सफिक्स होगा वो होगा जी ए एन ई एन, ठीक है। तो अब जो है I am sure कि आपको सफिक्स की समझ आ होगी कि सफिक्स होते हैं जो रूट वर्ड के बाद आए और जो रूट वर्ड के पहले आए उसको हम क्या कहते हैं प्रीफिक्स, ठीक है। बेसिकली ये पेंट है ना, ठीक है, ये हमारा रूट वर्ड है, इससे पहले क्या आया एन, ठीक है, तो पहले आया तो प्रीफिक्स और उसके बाद पेंट के बाद ए एन ई आया है तो एन क्या होगा सफिक्स, यानी कि रूट वर्ड से पहले हो तो उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम कहते हैं प्रीफिक्स, और अगर बाद में आए तो सफिक्स, ठीक है। ये तो मैंने आपको अल्केन की एग्जांपल दी, ये सारी की सारी क्या हैं जी, ये हैं जी अल्केन। अब हम जी अल्कीन्स की एग्जांपल्स देख लेते हैं। अल्कीन में अगर देखें तो अल्कीन का केस क्या है जी, ये है जी अल्कीन, ठीक है। अब इसमें जो अल्क है ये हमारा क्या होगा, रूट वर्ड, और जो ई एन ई ईन होगी ये हमारी क्या है, ये होगी हमारी सफिक्स, ठीक है। ये है सफिक्स और ये हमारा क्या है, रूट वर्ड। अच्छा जी, अब जो है अगर हमने कॉमन नेम देना है कि किसको, C H two double bond C H two, ठीक है, तो इसका रूट वर्ड होता है जी इथ, ठीक है। आपने याद रखना है कि, अ, बेसिकली अल्कीन को अगर हमने कॉमनली नेम देना है तो इसको हम लिखेंगे अल्काइलीन, ठीक है। तो इसमें जो अल्क है वो हमारा रूट वर्ड होगा, वाई एल ई एन ई क्या होगी हमारी सफिक्स, ठीक है। अच्छा, अब इसमें जो दो कार्बन है उसके लिए वैसे उसको हम इथेन कहते हैं, लेकिन चूंकि इसको कॉमन नेम देना है तो कॉमन नेम के लिए हम वाई एल ई एन ई लगाते हैं, किसके लिए, डबल बॉन्ड के लिए। आपने ये बात याद रखनी है, ठीक है। तो इथ और जो इसकी सफिक्स होगी वो क्या है, Y L E N E, ethylene. उसके बाद अगर तीन कार्बन हो तो तीन कार्बन वाले को क्या कहते हैं जी, तीन कार्बन वाले को कहते हैं प्रोपाइलीन। ये हमारे पास क्या होगा, प्रोप, ठीक है, ये इसका स्टार्ट है। और उसके बाद अगर हम इसकी सफिक्स लगाएं तो Y L E N E propylene. इसी तरह अगर चार कार्बन हो, डबल बॉन्ड हो तो क्या होगा, ब्यूटाइलिन, ठीक है। और अगर हमारे पास कुछ इस तरह का केस हो कि सेकंड लास्ट कार्बन के ऊपर एक कार्बन आ जाए तो उसके लिए हम क्या कहेंगे जी, जैसे एक एग्जांपल देख लेते हैं, एक दो तीन, ये कुछ इस तरह का केस हो, ठीक है। इसमें अगर एक दो तीन चार सी एच टू, ठीक है, इसने दो बॉन्ड बनाए हैं, इसको दो हाइड्रोजन देंगे, वन टू थ्री फोर, इसको कोई भी हाइड्रोजन नहीं देंगे क्योंकि इसके चार बॉन्ड पूरे हैं। C H three C H three, ये जैसे मैंने आपको बताया कि जब भी सेकंड लास्ट कार्बन के ऊपर एक ब्रांचिंग होगी तो उसके लिए हम टर्म यूज़ करते हैं जी आईसो, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, आईसो, रूट वर्ड क्या है चार कार्बन के लिए ब्यूट, ठीक है। और अगर इसको कॉमन दे, नेम देना है तो वो क्या है, Y L E N E लीन, आइसोब्यूटाइलीन, ठीक है। तो इस तरह हम जो है यूज़ करते हैं किस तरह कॉमन और ट्रिवियल नेम्स को।
अच्छा जी, आईयूपैक नेम्स, अब पॉइंट आ जाता है जी कि आईयूपैक नेम्स की हमें ज़रूरत क्यों पेश आई। आईयूपैक नेम्स की इसलिए हमें ज़रूरत पेश आई कि जो हमारे पास प्रीवियस सिस्टम था common and trivial name system, वो इतना अच्छा सिस्टम नहीं था।
और उससे हम लिमिटेड कंपाउंड्स को तो नाम दे सकते थे और साथ में हम जब हम एक कॉम्प्लेक्स कंपाउंड्स की बात करें तो उस पर वो सिस्टम जो है वो फेल था, ना इतना मैनेजेबल था, जिसकी वजह से जो है कॉमन और ट्रिवियल नेम जो है वो इतना जो है उसको इतना ज़्यादा अप्रिशिएट नहीं किया गया। नो डाउट आज भी जो बहुत सारे कंपाउंड्स हों उनके कॉमन नेम से जाना जाता है, लेकिन फिर भी आईयूपैक नेम सिस्टम जो है वो एक जो है पावरफुल सिस्टम था, मैनेजेबल सिस्टम था, ठीक है। और फर्दर इसी की स्टडी हम करेंगे। आईयूपैक नेम्स के ऊपर सबसे पहले ऑर्गेनिक कंपाउंड्स का जो नेमिंग सिस्टम का जो सोल्यूशन था, सबसे पहले जो है इंटरनेशनल केमिकल कांग्रेस ने इसके ऊपर काम किया था 1889 में, ठीक है। और फिर उसके बाद जी 1892 में इन्हीं नेमिंग सिस्टम के सोल्यूशन के लिए एक रिपोर्ट तैयार की गई थी और उस रिपोर्ट को एक्सेप्ट किया गया था इन जेनेवा में, ठीक है। Report was accepted in Geneva और ये जो रिपोर्ट थी ये इनकम्प्लीट थी। फर्दर जो है 1930 के अंदर जो है यही रिपोर्ट जो है फर्दर मॉडिफाई की गई, किससे, by IUC International Union of Chemistry, ठीक है, और किस नाम से, रेफर्ड एज लीग रूल्स के नाम से, ठीक। और उसके बाद फर्दर 1947 में इसी रिपोर्ट को फर्दर मॉडिफाइड किया किसने, by IUPAC International Union of Pure and Applied Chemistry, International Union of Pure and Applied Chemistry ने। और लास्ट में है जी 1979, 1979 में जी बेसिकली लास्ट टाइम इन रूल्स के ऊपर मीटिंग हुई थी, ठीक है, जो कि आज हम रूल्स ऑर्गेनिक कंपाउंड को नेम देने के लिए पढ़ रहे हैं, ठीक है। अब जी प्रॉपर इसको देख लेते हैं आईयूपैक नेम्स को। नेक्स्ट आईयूपैक नेम्स को पढ़ने से पहले हम एक टर्म देख लेते हैं जी, वो है जी nomenclature of alkyl group. Alkyl group के बारे में आपको ब्रीफ सा मैंने पहले भी बताया हुआ है। Alkyl group बेसिकली इसको रिप्रेजेंट किया जाता है आर को। अगर इसको बनाना है तो सबसे पहले हम देख लेते हैं इसको हम बनाते कैसे हैं या ये होता क्या है। If we remove one hydrogen atom from alkane the group obtain is called alkyl group. कोई भी अल्केन होगी, ठीक है, अल्केन में से अगर हम हाइड्रोजन रिमूव कर दें तो हमारे पास क्या बन जाएगा जी, अल्काइल, ठीक है। एग्जाम्पल देख लेते हैं, सी एच फोर जो कि एक हमारे पास क्या है अल्केन, अगर इसका एक हाइड्रोजन रिमूव कर दें तो ये बन जाएगा सी एच थ्री। ये बेसिकली ये एक बॉन्ड मैंने शो किया हुआ है, ठीक है। तो ये किस में चेंज हो जाएगा, अल्केन से अल्काइल में, ठीक है। एक कार्बन वाले को कहते हैं मीथेन, ठीक। आ, लेकिन अगर हमने इसको अल्काइल जब एक हाइड्रोजन रिमूव कर देते हैं तो वो alkyl group में चेंज हो जाता है, तो इसके नाम में भी जो है वो चेंजिंग आती है। वो कैसे,
ए एन ई जो है वो किस में चेंज हो जाता है, वाई एल में, ठीक है। अल्केन था तो मीथेन कहेंगे, हाइड्रोजन रिमूव हुआ तो स्टार्ट तो वही रहेगा मिथ, लेकिन ए एन ई की बजाय क्या आ जाएगा, वाई एल। रीज़न क्या है, क्योंकि जब हम अल्केन सीरीज़ में पढ़ रहे थे या अल्केन सीरीज़ की बात कर रहे तो नाम के एंड पे ए एन ई ई आया, लेकिन जब हम alkyl group की बात करेंगे या alkyl फंक्शनल ग्रुप की बात करेंगे तो उसके केस में जब नेम देना है तो नाम के एंड पे क्या होगा, वाई एल, ठीक है। इसी तरह अगर इथे दो कार्बन है तो इथेन है तो नाम के एंड पे आ जाएगा इथाइल, एक हाइड्रोजन और प्रोपाइल, इसी तरह अप टू सो ऑन, ठीक है। और इसको रिप्रेजेंट किससे करते हैं, आर से, और इसका जनरल फार्मूला क्या होता है जी, C N H two N plus one. एक फर्दर जो है जो जिसको हम कह सकते हैं इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, लेकिन आपके कोर्स में नहीं है, लेकिन आपको पता होना चाहिए, और ये पहले भी हम डिस्कस करके आ चुके हैं। अगर सी एच फोर में से एक हाइड्रोजन निकाला तो मिथाइल बना, और अगर C H two, C H four में से टू हाइड्रोजन रिमूव करें तो हमारे पास क्या बनेगा, मिथाइलिन, ठीक है। ये आपने पहले भी पढ़ा हुआ है, सी एच टू को हम कहते हैं मिथाइलिन। और अगर सी एच फोर में से तीन हाइड्रोजन रिमूव करें तो इसको कहते हैं जी मिथाइन। ये एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन थी। नेक्स्ट है जी हमारे पास कि इसका जनरल फार्मूला जो है वो क्या होगा, C N H two N plus one. होता क्या है, अल्केन का जनरल फार्मूला होता है C N H two N plus two, ठीक है। चूँकि हमने एक हाइड्रोजन रिमूव कर दी है तो उस प्लस टू की बजाय सिर्फ हाइड्रोजन में क्या कर देंगे, प्लस वन। अब वो प्लस टू की बजाय प्लस वन हो जाएगा। इसको याद करने का तरीका भी यही है। अच्छा, अब जो है ना कुछ टर्म्स हैं जिनका पता होना आपको बहुत ज़रूरी है। वो है जी, वो क्या है, अगर जो है सिंगल कार्बन हो, ठीक है, और फर्दर किसी और कार्बन के साथ अटैच ना हो तो ऐसे कार्बन को हम कहते हैं जी प्राइमरी कार्बन। क्या कहते हैं, प्राइमरी कार्बन, ठीक है। और एक कार्बन जो है फर्दर सिर्फ एक और कार्बन के साथ अटैच्ड हो तो ऐसे कार्बन को भी हम क्या कहते हैं जी, प्राइमरी कार्बन, ठीक हो गया। और अगर जो है एक कार्बन फर्दर दो कार्बन के साथ अटैच्ड हो तो ऐसे कार्बन को हम कहते हैं जी सेकेंडरी, सेकेंडरी कार्बन, ठीक है। और इसके बाद है जी अगर एक कार्बन फर्दर तीन कार्बन के साथ जो है वो अटैच्ड हो तो ऐसे कार्बन को हम कहते हैं जी टर्शियरी कार्बन। और उसके बाद लास्ट में है जी ऐसा कार्बन जो कि फर्दर फोर कार्बन के साथ बॉन्ड बनाए तो हम उसको क्या कहते हैं जी, क्वाटरनरी, क्वाटरनरी कार्बन, ठीक है। ये दरमियान वाला जो क्वाटरनरी कार्बन है, ये सेकेंडरी कार्बन है, ठीक है, ये टर्शरी कार्बन है और ये प्राइमरी कार्बन अगर सिंगल होगा तब भी, और अगर जो है वो किसी एक के साथ भी अटैच्ड होगा तो ये हमारे पास क्या होगा, प्राइमरी कार्बन। इनमें से देखना हो कौन सा प्राइमरी कार्बन है, तो ये भी प्राइमरी कार्बन, ये इसके हिसाब से प्राइमरी कार्बन है, ये इसके हिसाब से, यानी कि दोनों प्राइमरी कार्बन्स होंगे, ठीक है। तो प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शनरी और क्वाटरनरी, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट जी हम देख लेते हैं मज़ीद एग्जांपल किसकी, alkyl group की। नेक्स्ट एग्जांपल में है जी, जैसे कि बताया गया कि मीथेन में से एक हाइड्रोजन रिमूव कर देंगे तो जी मिथाइल बना। अगर मेरे पास दो कार्बन वाला इथेन हो, दो कार्बन वाली, और इसमें से अगर हम हाइड्रोजन को रिमूव करें तो हमारे पास क्या बनेगा, हमारे पास बनेगा जी C H three C H two, क्योंकि एक हाइड्रोजन रिमूव हो चुकी है तो जो इसका नाम होगा, ये तो थी मीथेन, सॉरी इथेन, और इसका नाम हो जाएगा जी इथाइल, ठीक है, इथेन से इथाइल। नाम क्या है, इथेन, और ये क्या बन गया, इथाइल। नेक्स्ट है जी, अगर हम तीन कार्बन की एग्जांपल देखें, C H three C H two C H three, ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास प्रोपेन है, ठीक है, और इसमें से अगर एक हाइड्रोजन को रिमूव कर दें तो हमारे पास क्या बनेगा, हमारे पास बनेगा जी एक हाइड्रोजन, अगर हम ये वाली हाइड्रोजन रिमूव करें तो C H three C H two C H two, ठीक है। तो इसको हम क्या कहते हैं, स्टार्ट वाला वही लेंगे प्रोप, ठीक है, और जो नाम होगी चेंजिंग प्रोपाइल, ठीक है, एंड पे जो है एन की बजाय वायल लगा दिया, प्रोपाइल, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हम देख लेते हैं, ये तो मैंने हाइड्रोजन रिमूव की इस कार्बन में से, प्राइमरी कार्बन में से, ठीक है, आ, क्योंकि ये वाला कार्बन जो है फर्दर एक कार्बन के साथ जुड़ा हुआ है। लेकिन अगर मैं इस कार्ब सेकेंडरी कार्बन में से निकालूं, ये मिड वाले कार्बन में से, फिर क्या होगा, फिर हमारे पास जो है वो कुछ इस तरह का कंपाउंड बनेगा, C H three C H C H three, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया कि जब भी सेकंड लास्ट कार्बन के ऊपर कोई ब्रांचिंग आ जाए, ठीक है, क्योंकि चूंकि हाइड्रोजन रिमूव हो चुकी है, ऑब्वियसली कोई ना कोई इसके साथ आके अटैच्ड होगा, तो इसके लिए हम जो टर्म यूज़ करते हैं वो है जी सेकंड लास्ट पे जो ब्रांचिंग आती है उसके लिए हम टर्म यूज़ करते हैं आइसो, ठीक है। और तीन कार्बन हैं चूँकि, तो हम क्या कहते हैं जी, प्रोपाइल, आइसो प्रोपाइल, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा जो है ये तो थी तीन कार्बन की एग्जांपल। नेक्स्ट हम फोर्थ कार्बन की एग्जांपल्स भी देख लेते हैं। नेक्स्ट है जी हमारे पास एन ब्यूटेन। एन ब्यूटेन का अगर हम जो है हाइड्रोजन रिमूव करें तो हमारे पास दो केसेस हैं। अगर हम ये प्राइमरी कार्बन में से हाइड्रोजन रिमूव करें, यहाँ पे देखें तो हमारे पास बनता है एन ब्यूटाइल, ठीक है। और अगर हम जो है एन ब्यूटेन स्ट्रक्चर है और उसमें से किसी इस कार्बन में से हाइड्रोजन रिमूव करें या इस कार्बन में से हाइड्रोजन रिमूव करें, ठीक है, ये दोनों क्या हैं, सेकेंडरी कार्बन है। तो जब हम सेकेंडरी कार्बन में से रिमूव करते हैं, सपोज करें मैंने यहाँ से निकाला है हाइड्रोजन, तो इस केस में हमारे पास क्या बनेगा, सेकेंडरी ब्यूटाइल। चूँकि सेकेंडरी कार्बन में से निकला है तो नाम क्या बन गया है, सेकेंडरी ब्यूटाइल। ब्यूटाइल क्यों कहा, क्योंकि चार कार्बन के लिए जो हम नाम लिखेंगे वो ब्यूटाइल होगा। नेक्स्ट आइसोब्यूटेन है। आइसोब्यूटेन में भी दो केसेस हैं। अगर हम जी ये प्राइमरी कार्बन में से हाइड्रोजन रिमूव करते हैं तो ये हाइड्रोजन रिमूव की हुई है तो ये नाम होगा, इसको देंगे जी आइसोब्यूटाइल। और अगर आइसोब्यूटेन में से हम जी ये देखें सेकेंडरी कार्बन है, ठीक है, सॉरी टर्शरी कार्बन है। टर्शरी कार्बन कैसे है कि ऐसा कार्बन जो फर्दर तीन कार्बन के साथ बॉन्डेड है तो उसको हम टर्शरी कार्बन कहते हैं। इसमें से हाइड्रोजन रिमूव करेंगे तो हमारे पास क्या बनेगा, टर्शरी ब्यूटाइल। ये तो था जी हमारा नोमेनक्लेचर किसका, alkyl group का।